जल्धी भारत फाइव ट्रिलियन डॉलर एकनोमी बन जाएगा। पुराने वाले वर्षों में भारत विश्व का ग्रोथ एंजिन होगा। प्रती गिगाबेट डाटा की कीमत में भारत सबसे कृफायती देशों में है। ब्रिक्स बिजनेस काउंसिल को दस्वी वजगान पर बहुत-बहुत बधाई और शुबकामनाई देता हूँ। पिछले दस वर्षों में ब्रिक्स बिजनेस काउंसिल ने हमारे आर्थिक सहयोग को बढ़ाने में बहुत महत्वपून भूमी का निभाई है। 2009 में जब ब्रिक्स की पहली समिट आउजित की गई थी तब विश्व एक बड़े आर्थिक संकट से बहार आ रहा था। उस समय ब्रिक्स ब्रैश्विक अर्थ ववस्ता के लिए एक आशा की किरण के रुप में उबरा था। वर्तमान समय में भी कोवीड महमारी तनावों और विवादों के बीश विश्व आर्थिक चुनोतियों से जूज रहा है। ऐसे समय में ब्रिक्स देशों के एक बार फिर महत्वपून भूमी का है। फ्रेंट्स वैश्विक अर्थववस्ता में उथल पूथल के बावजूत भारत आज विश्व की फास्टेस ग्रोइंग मेजर एकॉनमी है। जल्द ही भारत फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी बन जाएगा। इस बात में कोई संदे नहीं कि आने वाले वर्षों में भारत विश्व का ग्रोथ एंजिन होगा। यह इसलिए हैं क्योंकि भारत ने आपदा और मुश्किलों के समय को आर्थिक सुधार के अवसर में परिवर्तित किया। पिछले कुछ वर्षों में हमने मिशन मोड में जो रिफार्म्स किये हैं उनसे भारत में इज अब दूइंग बिजनेस में लगातार बढ़ोतरी हुई है। हमने कंप्लाइंस बर्डन को कम किया है। रेट टेप को हटा कर रेट कार्पेट विछा रहे हैं। GST और Insolvency and Bankruptcy Code के लागू होने से Investor Conference बढ़ा है। रक्षाव और अंतरिक्ष्यस एक्षेत्र जिन को प्रतिबंदित माना जाता था आज प्रावेट सेक्टर के लिए खोल दिये गए है। हमने Public Service Delivery और Good Governance पर विशेश रुपसे ध्यान के इंद्रित किया है। टेक्नोलोजी के इस्तमाल से भारत ने Financial Inclusion की और एक बड़ी छलांग लगाई है। इसका सबसे अधिक लाप हमारी ग्राण में महिलाओं को मिला है। आज एक लिक से भारत में करोडों लोकों को Direct Benefit Transfer किये जाते हैं। अब तक 360 बिलियन डॉलर से भी अधिक ऐसे ट्रांसवर किये जा चुके हैं। इससे सर्विस डिलिवरी में पारजर्स्रिता बढ़ी हैं और प्रस्टाचार और मेड़में कम हुए हैं। प्रती गिगाबेट डाटा की कीमत में भारत सबसे कुफायती देशों में हैं। आज भारत में स्रीट वेंडर से लेकर बड़े-बड़े शॉपिंग मौन सक यूपी आई यान विनाइफाइड पेमेंट इंटरपरेस का इस्तिवाल किया जाता है। आज वीश्टों के सबसे अधिक डिजिटल ट्रांजिक्शन वाला देश भारत है। वीएई, फ्रांस, सिंगापूर जैसे देश इस प्लेटफॉर्म से के साथ जुड़े है। ब्रिक्स देशों के साथ भी इस पर काम करने के लिए अनेक संभावना है। भारत के इंफ्रासेक्टर में बड़े पैमाने पर हो रहे निवेश से देश का परिद्रश्य बदल रहा है। इस वर्ष के बजेट में हमने इंफ्रासेक्टर के लिए लगभग 120 बिलियन डॉलर का प्रावधान रखा है। इस निवेश के माध्यम से हम भविश के एक नए भारत की मजबुत नीव रख रहे हैं। रेल, रोड, वाटरवे, एरवेज हर क्षेत्र में तेज गती से बड़लाव आ रहा है। आज भारत में 10,000 किलोमेटर प्रति वर्ष के रफ्तार से नए हाइवे बन रहे हैं। पिछले नव वर्ष में एरपोर्ट के संख्या दोगुनी हुई हैं। निवेश और उत्वादन को बढ़ाने के लिए हमने प्रोड़क्शन निंक इंसेंटिव स्केम्स लागु की हैं। लॉजिक्सी कोग्स कम होने से भारत का मैनुप्रेक्टर सेक्टर कॉम्पिटिटिव हो रहा है। रिन्यूबल एनर्जी की खेतरों में भारत वर्ल लीडर में से एक हैं। हम भारत को सोलार एनर्जी, विन एनर्जी, एलेक्रिव वेहिकल्स, ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन अमोनिया जैसे खेतरों में ग्लोबल मैनिफेक्टिरिंग हब बनाने के लिए सक्रिय रूप से कर्म उठा रहे हैं। स्वाभाविक हैं कि इसे भारत में रिन्यूबल टेक्नोलोजी का एक बड़ा मार्केट बनेगा। आज भारत में विष्टो का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इकोसिस्टिम है। भारत में इस समय सों से भी अधिक यूनिकॉम है। IT, टलिकॉम, फिंटेक, AI और सेमिकंट्रक्टर्स जैसे क्षेतरों में हम Make in India, Make for the World के वीजन को आगे बढ़ा रहे हैं। इन सभी प्रयासों का सामाने जन के जीवन पर प्रत्यक्ष रूप से सकारात्पक प्रफाव पड़ा है। पिछले नव बर्सों में लोगों के आए में लगभग तीन गना वृद्धी हुई हैं। भारत के आर्थिक विकास में महिलाओं के शसक्त भागीदारी रही है। आइटी से लेकर स्पेस तक, बैंकिंग से लेकर हेल्थ केर तक, महिलाए पुरुसों के साथ कंदे से कंदा मिलाकर देश की प्रखति में योगदान दे रही है। भारत के लोगों ने 2047 तक, एक विक्सित राष्ट बनाने का संकल्प लिया है। प्रेंट्स, मैं आप सभी को भारत की विकास यात्रा में साविज होने के लिए आमंतरित करता हूँ। कोविड महमारी ने हमें रेजिलियन्ट और इंक्लूजिव सप्लाई चेंज के महत्प को सिखाया है। इसके लिए आपसी विश्वास और पारदर्सिता बहुत ही महत्पून है। हम एक दुसरे की ताकतों को जोड़कर पूरे विश्वा खास तोर पर ग्लोबल साउथ के कल्यान में महत्पून योगदान दे सकते हैं। एक्सलेंसी, मैं एक बार फिर ब्रिक्स बिजनेस जगत के लीडर्स को उनके योगदान के लिए बढ़ाई देता हूँ। इस मीटिंग के शांदार आयोजन के लिए मैं मेरे मित्र राश्पति रामा फोसा का भी आफार वेक्त करता हूँ।